हरिद्वार में सिटकुल के रीजनल मैनेजर गिर्दर रावत ने अधिकारी पज की गरिमा की जम कर धज्यें उड़ाई सिटकुल शेत्र में बनी दीब गंगा सोसाइटी में अधिकारी ने शराफ पी कर जम कर हंगामा काटा सोसाइटी में चल रहे हैं लोडी के प्रोग्राम में पहुंच कर लोगों से बस स्वलूकी की और उन पर रॉप जाड़तेवे कारिकरम को बंद करने के लिए कहा इतना ही नहीं नशे में दूत अधिकारी ने खुद को सिटकुल का मालिक बताया अधिकारी के इस रवये से लोगों का पारा है हो गया और गुस्ताई लोगों ने गिर्दर रावत को धक्के दे कर वहां से निकाला मामली की सूचना पुलिस को दी गई जिसके बाद पुलिस ने मौके पर पहुँच कर मामला शांत कराया पूरी गटना का वीडियो भी सोचल मीडिया पर वाइरल हो रहा है वीडियो में नशे में दूत अधिकारी को लड़ खड़ाते हुए साब तौर पर देखा जा सकता है दीब गंगा सोसाइटी का अधिकारी का कहना है कि एक व्यक्ति सोसाइटी के गेट पर आया और उनके दौरा बताया गया कि गिर्दर रावत हूँ गेट पर तैनात खड़े गार्ड ने उन्हें नहीं पैचाना और नहीं हमने कि वो सिटकुल के अधिकारी है उनके दौरा गेट पर काफी हंगामा किया गया उस वक्त वो काफी नशेक की हालत में थे उनके दौरा कहा गया कि वो सिटकुल के मालिक है यहाँ पर जो भी कारिकरम होगा वो उनकी अनुमती के बिना नहीं होगा गेट बंध होने पर उनके दौरा अपनी गाड़ी सामने खड़ी कर दी गई जिससे आने जाने वाले लोगों को परिशानी हुई मगर वो गाड़ी हटाने को तयार नहीं थे मौके पर पहुँची पुलिस ने मामले को सुल जाया मगर इस तरह का दिकारियों पर शाशन और प्रशाशन को कारवाई करनी चाहिए बहुत ज़्यादा अत्तधित नशे की हालत में थे और आके उन्होंने हर तरीके से गाड़ के साथ सेक्योर्टी स्टाफ के साथ बत्तमीजी स्टार्ट करी और उसके बाद उन्होंने कहा कि मैं सिड्कुल का मालिक हूँ मैं आरम हूँ यहां का मैं यहां सिड्कुल का मालिक हूँ और यहां हर चीज मेरे साब सो होगी से जानकारी प्राप्त हुई कि किसी व्यक्ति द्वरा दीब गंगा सोसाइटी में हंगामा किया गया जब इस मामले में जानकारी जुटाए गई तो पता चला कि जिस व्यक्ति द्वरा हंगामा किया गया उसने वहां लोगों से माफी मांग ली है पुलिस के पास कोई लिकित में तहरीर नहीं आई तेहरी आने पर कारवाई की जाएगी उनका कहना है कि जार्च में पता चला कि जिस्यक्ती दौरा हंगामा किया गया वो सिट्कूल के रिजनल मेरेजर है फिर उनat कैला कि उनके दौरा हंगामा किया था वो सम्मद में वहाँ के लोगों से आपस में माफी मांग ली है और इसमें कोई लिखे तरीर नहीं आए लेकिन जैसे कोई शिकायद अगर करता है और इस पर तो सुसंगत दाराओं में केस दर्च करके कारवाई की जाएगी है ब्यूर रिपोर्ट क्राइम पैट्रू